है गाइज वेलकम टू मैं चानल इंडियन मौम का अंचन सो गाइज अभी बज रहे है चार हां और यहां पर खाना हो गया है है सब कुछ हो गया है अभी डूटी से यहां पर देखो दनिया पता तोड़के रखा था यहां पी यह कितना चमक रहा है आज इसे अभी इसमें रेद भरनी है और वो पॉट लगाने है जो मैं आपको थोड़ी दिर के बाद दिखाती हूं क्या क्या करना है और कहां पर रखन तो आज खाया था वो काफी दिनों से मतलों अभी मुझे दिखा तो मुझे याद आ गई थी कि यार खा लू मैं साथ तो क्योंकि ममी के आपे थी ना तो सुबह सुबह साथ दो क्यों बताना कमेंट करके वो चैनी की डाल का पीस के लाते है और उसके लड़ू पी बनते है अर हम लोग ऐसे ही गुर डाल के खा लेते है वो थंडा रहता है बोलता है तो इसी वज़े से वो खाया था आज ममी की आद आ गए थी मुझे इसलिए वो खालिया था चलो फिर कामों में लग जाता है बाकी के और आज मुझे एक दो वीडियो भी शूट करना है वो भी अज मुझे बना के देने वाली है मही हैस्टाइल पता नहीं अभी वो ऐसे ही सीखती रहती है और मुझे बोड़े की ममा आज बना के देती हुमे है तो मैं अब्लाथ का भी आतने च उफे देखी ता रुटर से अशे वो मही नहीं बना के दिए थी तो चलो अबी बना तो म क्या करेगी पता नहीं अभी यह लेचे से कॉंब कर लेती है टांगल्स में जाने जाए हूं उसके बाद हो ताग दिखें गई है ठीक है पच्छी ना रहा है यार मुझे कुछ वह लगानगार मसा करें तो हुष्ट इस दोड़ा थो से जानों यहांगाया रखा खाला है किया सबस्काराइड को बताती है अपको पूरी माही की हैस्टाइल बनने की बाद दिखाती हूं क्युकि इसको समझ में यारा है कहां से करे कर दो कर्क एंद कर दो के यहार वहाद Umidica किसी अंहिन जहाएं अंहे जद्टि बनादी कुछ भी यार इतना टाइम पर्स किया आपने मेरा बहुत ज़्या आपके पास रीजन देखो इसके पास प्यान चलू था ये था वो था चलू कोई बात नहीं मुझे रात को करें देडिना ठीक है रात के फाइदा昨 accessibility वाल होने और अज बूट्टा पार्टी ऑस दिन एक बूट्टा बचता है helps किसको भुट्टा पसंद है गमेंट करके ज़रूर बताना मुझे और बारिज के टाइप में तो भुट्टा कहाने का मज़ा ही रहता है जैसे कि बाहर जाते है CR Murita Yar बाहर भुट्टा खाने का तो एक अलगी मज़ा है वैसे बट चलो कोई नी घर पे सब फैमिली मिलके अगर भुट्टा पारटी करे तो और भी जदा अच्छा लगेगा तो यहां पर वही चल रहा है बून लेती हूँ भुट्टे को और उसके बाद क्या-क्या लगाऊंगे वो भी बता देती हूँ आपको हलका सा मिर्च पौडर लेना है थोड़ा सा मिर्च पौडर लेना है उसके बाद उसमें नमग आड करना है काला नमग आड करना है और निम्बू लेना है और उससे अच्छे से उसको लगाके निम्बू को लगाके रगड लेना है उसके उप यहां पर कर रही हुँ मैं अपने कीचन के काम जो सुबह आपको धनिया पता दिखाया था वही फ्रीज में रख रही हूँ अब यहां पर बस क्लीनिंग कर रही हुँ क्योंकि यह दानिया पता अगर आप वाश करते हो ना तो ज्यादा दिन नहीं टिकता है तो इसी वजह से अभी धनिया पता ही पॉल्थिन में ही रख दूंगी आगे ही रख दूंगी थाकि वूस पर बार बार ध्यान जाए और ज्य क्लीन कर रही हुँ क्योंकि यह डाइनिंग टेबल मुझे आज क्लीन करना है पूरा अच्छा से क्लीन करके ही आज मैं मानूंगे यह काफी दिनों से पड़ा है इसके उपर बहुत सारा था मतलब मेस तो एक-एक करके थोड़ा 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 करके उठा रही हुँ बहुत खाली-खाली सा लग रहा था अभी लिविंग रूम क्लीन हो गया था उस टाइम भी बहुत खाली-खाली सा लग रहा था एक दो मैसे अर्गनाइज लगता है सारा कुछ और आपका ध्यान गया है कि नहीं हैस्टाइल पर देखो माहे ने हैस्टाइल बना के देदी बहुत अच्छी लग रही है वैसे उसका मैं बहुत जादा शोक है कोई भी हैस्टाइल देखती है तो जल्दी से सीख भी जाती है और खुद की बना भी लेती है बट थोड़ा सा दूसरों की बनाने में प्रॉब्लम होता है उसे और मेरा कैसा है कि मैं खुद की नहीं बना अज है तो यह यह हैसे अध्विक बड्ड़े के टाइम छाय की लाये तो वह कितलuster रहते हों और Sum in के खारलेते हैं Argh इसके बाद एक और है छोटी-छोटी-छोटी-छोटी-छोटी तो वो भी रख दूँगी इसके उपर और बस ये खाली लग रही थी बरनिया मुझे तो इसमें मैंने ये राजमा बर दिया किड्नी बेंस तो क्योंकि ना इसमें ड्राइफूट्स अभी लाए नहीं है जब डिमाट जाएंगे हम लोग तब ड्राइफूट्स लाएंगे और थोड़े सा कुछ ग्रॉसरी वगरा है तो वो भी लेके आएंगे और यहाँ पर देखो क्लीन होने के बाद कैसे लग रहा है डाइनिंग टेबल यार इतने दिनों के बाद मैं डाइनिंग टेबल बहुत ज्यादा कच्रा नीचे गिर गया था जैसे मैं सब कुछ कर रही थी तो वहीं मैं जाड़ू मार लूँगी अभी और जाड़ू मारने के बाद वह प्लांट इनको लगाने के लिए बोलती हूँ मतलब जो आर्टिशल प्लांट है तो वह ब्रास के प्लांटर में थोड़ा सा वह मेंटेनेंस का प्रॉब्लम है बहुत जाता किसना पड़ता है उसे तब जाके चमकता है नहीं तो कुछ दिनों की बाद जल्दी से काला हो जाता है तो इसी हो जैसे और पता नहीं यार बलर बलर क्यों दिख रहा है यह यहां पर तो चलो कोई बात नहीं ना मेरी तब्यत खराब हो गई थी इसलिए मैंने सोचाता कि चलो यार जाने दो और मैं अब ही सोच रही हूं कि क्लीनिंग करी रही हूं तो डीप क्लीनिंग क्यों करो मतलब बार-बार मुझे करने की ज़रूद नहीं है और अभी जो डीप क्लीनिंग करूंगी ना तो मु living room की भी क्लिस निग करना ही पड़ता है वाट कीचन में मुझे नहीं करना पड़ेगा इस बार डीवाली के मेहारा त्वहाशन करेंडकर मेरा उस टाइम नहीं होगा डीवाली ब्रहं अपर उपर से तो clean करना पड़ेगा क्योंकि उपर उपर से तो clean करना ही पड़ता है थोड़ा धूल वगर बैठी जाती है बट मेरी daily habit में ऐसी रखी है कि मैं ना हमेशा हमेशा clean करती रहती हूं कोई भी चीज जैसे कि मेरे सांगने दिख जाती है कोई आखों के सामने तो वह मैं clean करें विगर मानती नहीं हो तो इसी वजह से मेरा घर जादा गंदा नहीं होता है अभी ये furniture का काम चल रहा था और मैं बहुत जादा बीजी थी इसी वजह से इतना दो ट्था हो गया था बट बाद में नहीं होगा देखना और यहाँ पर यह प्लैंटर से लगाए हैं यहाँ कि इसा है लगा रहें हुऊ है आपने देखा होगा इससे पहले रखा हुआ तो आपको भी पसंद आया था बहुत लोगों ने मुझे पूछा था कि यह प्लांटर कहां से लिया है तो मैंने तो यह लोकल मार्केट से लिया था बर आपको अगर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए लिंक आपको कैसे लग रहा है कमेंड करके जरूर बताना मुझे यहां पर रखते है देखो और क्लीन करने के टाइम जैसे कि हम लोग पोचा मारता है तो उस टाइम उठाना पड़ता है और बस अब भी चमक रहा है तो बहुत जाद अच्छ लगते हैं लेकिन कुछ दुने के बा अधविक को सुकुन मिला है मेरे जो मेरी सीडियो का पुराना लुक है वो वापस आ गया है वापस मिल गया है मुझे बहुत अच्छ लग रहा है मुझे तो माही बना रही है अधविक और माही के लिए दूद यह देखो बचारे अधविक को भी नया लाना बढ़ेगा अधविक अधविक को अधविक नfinden करना तो माही को बचारे को मधिका चारे अधविक कोः हमें आधविक करना अदीख ऑना हीम्टे से कुछ secrets товya मां मेरा भी यह बना और मैंग मेरेग्स चलिए गाइज इसके साथ इस व्लॉग को एही पर एंड करती हूँ और मिलती हूँ अच्छे से नए व्लॉग में आपसे आपको यह चोटा सा व्लॉग पसंद आया होगा पसंद आया हो तो लाइक शेर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिना अगर अपने अभी तक नहीं किया है तो और हैस्ट्राइल कैसे लग रही है कमेंट करके जरूर बताना और हाँ इसके अलवा मेरे तो और चैनल है आप चाहँ तो मुझे वहाँ पर फिर सब्सक्राइब कर सकते हो दोनों चैनल का लिंक और इंस्टा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लेना तो चलिया फिर गाइस बाबाई टेक कियर एंड लव यॉ बाई धान रखना अपना